iLawTalks चैनल पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Caveat Petition के विषय पे। Caveat Petition के बारे में बहुत से लोग समझते हैं, जानते हैं, लेकिन नाम सबने सुना है पर उसकी प्रोसेस क्या होती है, कैविएट याचिका क्या होती है, कैविएट याचिका लगाने की समय अवधि क्या होती है और कैविएट याचिका कौन फाइल कर सकता है, इस विषय पर लोगों को कोई नॉलेज नहीं होता है। और ये CPC का विषय है, यानी कि एलएलबी के स्टूडेंट्स के लिए भी ये विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए हम कैविएट याचिका को देखते हैं, परंतु उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। कैविएट याचिका का प्रावधान सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 की धारा 148 का के तहत किया गया है। कैविएट याचिका को एहतियाती उपाय के रूप में परिभाषित किया गया है, जो उस व्यक्ति द्वारा लिया जाता है जो भय या घबराहट में होता है कि उसके विरुद्ध या उसके खिलाफ कोई मामला न्यायालय में दायर हो सकता है। कैविएट जो है ये एक लेटिन शब्द है और इसका अर्थ होता है बी अवर। कैविएट एक सूचना होती है जो एक पार्टी के द्वारा न्यायालय को दी जाती है, जिसमें ये कहा जाता है कि कोई एप्लीकेंट को यानी कि आवेदक को बिना नोटिस भेजे विपक्षी पक्ष को या विपक्षी पार्टी को कोई भी रिलीफ ना दे और ना ही कोई एक्शन ले। अगर विरोधी पार्टी कोर्ट में कोई आवेदन लगाती है, कोई केस लगाती है, तो पहले आवेदक ने जिसने कि कैविएट याचिका लगाई है, न्यायालय उसको पहले नोटिस भेजे। उसको नोटिस भेजे बिना विपक्षी पार्टी को ना तो वो कोई राहत देगा और ना ही कोई कार्रवाई करेगा। इस तरह से यह एक तरह का बचाव होता है जो एक पक्ष के द्वारा लिया जाता है। सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 का जो धारा 148 ए है उसके अंतर्गत Caveat Petition जो है वो दायर की जाती है। कैविएट फाइल करने वाले व्यक्ति को केवेटर कहा जाता है। अब हम देखते हैं कि कैविएट याचिका क्या है। न्यायालय में Caveat Petition का मतलब होता है अगर न्यायालय से अनुरोध कर रहे हैं, अगर आप मतलब कि जो भी पिटीशन को लगा रहा हो वो न्यायालय से अनुरोध कर रहा है कि अगर कोई व्यक्ति ने न्यायालय में मामला दर्ज किया है उसके विरुद्ध जिसमें उसका कोई वैलिड इंटरेस्ट है, तो न्यायालय द्वारा कोई आदेश पारित नहीं किया जाना चाहिए।
उस मामले में न्यायालय कोई भी आदेश पारित करने से पहले आवेदक को सुनेगा और उसके बाद ही कोई डिसीजन देगा। Caveat Petition एक बचाव होती है। इसका फ़ायदा लोग तब उठाते हैं जब उन्हें ऐसा लगता है कि कोई वाद जो उनसे संबंधित होगा, कोई कार्रवाई या उसके ऊपर कोई एक्शन लिया जा सकता है। अब देखते हैं कैविएट याचिका की जो समय अवधि है वो कितनी होती है। कैविएट याचिका की वैधता 90 दिवस या तीन माह की होती है। अब कैविएट याचिका की अवधि से यहाँ मतलब क्या है कि आपने एक बार कैविएट याचिका लगा दी, फिर सामने वाला अगर एक साल, दो साल, तीन साल यानी कभी भी केस लगाएगा तो क्या न्यायालय तब जब भी वो केस लगाएगा आपको सूचना देने के लिए बाध्य है? तो ऐसा नहीं है। एक निश्चित अवधि तय कर दी है, नब्बे दिन या तीन माह। आपने कैविएट याचिका लगाई है, अगर उसके नब्बे दिन या तीन माह के भीतर कोई के आपके विरुद्ध केस फाइल करता है तो कैविएट याचिका वैलिड होगी आपकी और आपको जो है सूचना दी जाएगी। लेकिन नब्बे दिन या तीन माह के बाद अगर आपके विरुद्ध कोई केस लगाता है तो फिर न्यायालय बाध्य नहीं है कि वो कैविएट याचिका आपने लगाई थी तो वो आपको सूचना दे, क्योंकि इसकी समय अवधि केवल नब्बे दिन या तीन माह की है। यानी जिस दिन कैविएट फाइल कर देते हैं उसके नब्बे दिन या तीन माह तक ये वैध रहती है। अगर किसी व्यक्ति द्वारा नब्बे दिनों के अंतर्गत न्यायालय के समक्ष कोई विवाद प्रस्तुत कर दिया जाता है या कोई वाद प्रस्तुत कर दिया जाता है, उससे संबंधित या न्यायालय द्वारा सूचना आवेदक को भिजवाकर सूचित कर दिया जाता है। अगर अपोजिट पार्टी के द्वारा नब्बे दिनों के अंदर कोई केस कोर्ट में फाइल किया जाता है तो उससे संबंधित कोर्ट में एक नोटिस जो है वो वादी को, आवेदक को भेजकर सूचित किया जाता है। एक बार नब्बे दिनों का टाइम अगर पूरा हो जाता है तो दोबारा आपको Caveat Petition फाइल करना होगी। आपको Caveat Petition में अपोजिट पार्टी का नाम बताना होगा जिस पर आपको शक होता है कि वो आवेदक के खिलाफ या आपके खिलाफ कोई एक्शन ले सकता है। यानी नब्बे दिन की समय अवधि होने के बाद अगर आप Caveat Petition का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको फिर से Caveat Petition को लगाना होगा। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको उस व्यक्ति का नाम लिखना होगा जिसके विरुद्ध आपने Caveat Petition लगाई है, जिसमें आपको ये शंका है कि वो व्यक्ति जो है वो आपके खिलाफ कोर्ट में केस लगा देगा और आपको उससे अपना बचाव करना है।
148 ए में किसी शीघ्र प्रस्तुत होने वाले वाद में किए जाने वाले आवेदन का उल्लेख है जिसके संबंध में केविएट प्रस्तुत की जा सकती है। अब इस स्थिति में जब वाद का कोई अस्तित्व नहीं है, केवल उसकी संभावना मात्र है, इस स्थिति में किसी अधीनस्थ न्यायालय से किसी आदेश या निर्णय का अस्तित्व भी नहीं होगा। वैसी स्थिति में केविएट प्रस्तुत करने के लिए इसकी अनिवार्यता नहीं हो सकती है कि अधीनस्थ न्यायालय के आदेश या निर्णय की प्रतिलिपि प्रस्तुत की जाए। सीधा सा यहाँ ये बात कही गई है, अगर हम आ, कम शब्दों में कहें तो हम ये कह सकते हैं कि आपको कोई भी आदेश या निर्णय की प्रतिलिपि इस आवेदन के साथ नहीं लगानी है, क्योंकि यहाँ पर अभी कोई केस दायर हुआ ही नहीं है, कोई आदेश पारित नहीं हुआ है, कोई निर्णय पारित नहीं हुआ है। यहाँ केवल आशंका है, संभावना है और संभावना मात्र पर आप कैविएट याचिका लगा रहे हैं, तो यहाँ आपको किसी की भी प्रतिलिपि नहीं लगानी है। परंतु केविएट बिना अधीनस्थ के निर्णय के प्रतिलिपि के प्रस्तुत की जा सकती है, लेकिन हालांकि जहाँ किसी आदेश या निर्णय की अपील या रिवीजन की संभावना हो और उसमें किसी प्रार्थना पत्र के प्रस्तुत होने की संभावना हो, वहाँ केविएट प्रस्तुत करने पर न्यायालय का कार्यालय आपसे उस आदेश या निर्णय के प्रति या फोटो प्रति भी हो सकती है प्रस्तुत करने की अपेक्षा कर सकता है, जिससे उस आदेश या निर्णय के विरुद्ध कोई कार्रवाई संबंधित हो तो उसे तुरंत पहचान सके। इससे केविएट प्रस्तुत करने वाले को भी अपने उद्देश्य को प्राप्त करने में सुविधा होती है, किंतु ऐसे प्रति का के, केविएट के साथ प्रस्तुत करना अनिवार्य नहीं है। यानी अगर कोई आदेश या कोई निर्णय हो गया है और उसकी आपको ऐसी संभावना है कि उसके उसके अपोजिट में कोई कोई प्रार्थना पत्र प्रस्तुत करने वाला है, तो उस कंडीशन में आप उस आदेश की प्रति या कॉपी को लगा के और कैविएट याचिका को दायर कर सकते हो कि इस इस आदेश या निर्णय के विरुद्ध अगर आपके पास कोई आवेदन आता है, यानी कि न्यायालय के पास, तो न्यायालय पहले आपको सूचना दे। कैविएट याचिका क्या होती है और कौन फाइल कर सकता है? जब किसी को ये अंदेशा होता है कि विपक्षी पार्टी कोई एक्शन लेने वाली है तो उसी कोर्ट में कैविएट पिटीशन फाइल कर सकता है, ताकि विपक्षी पार्टी कोई भी कैविएट याचिका जब भी कोर्ट में करेगी तो आपको सूचित कर दिया जाएगा, आवेदक को सूचित कर दिया जाएगा। एक बार जब केविएट फाइल कर दी जाती है तो वह कोर्ट का कर्तव्य हो जाता है, न्यायालय की ये ड्यूटी हो जाती है कि वो उस केविएटर को नोटिस भेजे और उस व्यक्ति को वाद के बारे में सूचना जो है वो दे। और ये जो केविएट है, ये केविएट कोई भी व्यक्ति लगा सकता है।
कैविएट याचिका में सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है कि कैविएट पिटीशन में किन बातों का होना आवश्यक होता है। तो सबसे पहले न्यायालय का नाम होना चाहिए जहां पर वाद को लगाया गया है, और उसके बाद नंबर दो, अगर वाद का कोई नंबर है तो वो भी उस पर दर्ज करना चाहिए। आप कैविएट पिटीशन में वाद का नंबर कौन सा, जब आपका निर्णय डिसीजन आ गया हो और आपको ये अंदेशा हो कि उसके विरुद्ध कोई आवेदन देने वाला हो, तो उस कंडीशन में आपको जो आपका निर्णय आदेश है उसका केस का नंबर डालना है। तीसरा, उस व्यक्ति का नाम जिसके बिहाफ पर कैबिनेट फाइल की जानी है। और चौथा, उस वाद की सारी जानकारी जिसके कैविएट में दर्ज करना आप चाहते हैं। और चौथा है, कैविएटर का पूरा पता साफ-साफ लिखा होना चाहिए ताकि उस पते पर कोर्ट के द्वारा उसे नोटिस भेजा जा सके। कैविएट से संबंधित ये थी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी और ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा ऐसी आशा है। इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करेंगे। मैं डॉक्टर इरशाद खानम आपसे इजाज़त देती हूँ। अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।